नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है। मैं prabhat exam के करंट अफेयर शो के 247वें एपिसोड में आप सभी का स्वागत करता हूं। इस सीरीज में हम daily current affairs के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे चर्चा करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो से। नंबर 1, भारत के निर्यात में हुई रिकॉर्ड वृद्धि। पिछले महीने में भारत का कुल निर्यात करीब 52 अरब अमेरिकी डॉलर रहा। पिछले वर्ष की समान अवधि की तुलना में यह आंकड़ा 93% अधिक है। भारत मुख्य तौर पर कृषि उत्पादों, रत्न और आभूषण, हैंडीक्राफ्ट्स, चमड़ा उत्पादों, इलेक्ट्रॉनिक्स आदि का निर्यात करता है। इस वर्ष मुख्यतः कृषि उत्पादों के निर्यात में रिकॉर्ड बढ़ोतरी दर्ज की गई है। आपको बता दें कि पिछले महीने जारी आंकड़ों के मुताबिक भारत दुनिया में चावल का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर बन गया है। यह आंकड़े कोरोना महामारी से उभरती अर्थव्यवस्था की कहानी बयां करते हैं। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भी अनुमान व्यक्त किया है कि भारतीय अर्थव्यवस्था साल 2022 में दुनिया की सबसे तेजी से विकास करने वाली अर्थव्यवस्था होगी। नंबर 2, चीन के पहले मार्स रोवर को ले जाने वाला यान सफलतापूर्वक मंगल पर उतरा। चीन के पहले मार्स रोवर झूरोंग को ले जाने वाला मंगल यान तियानवेन 1 सफलतापूर्वक मंगल पर उतर गया है। तियानवेन 1 अपने साथ एक ऑर्बिटर, एक लैंडर और एक रोवर लेकर गया है। इसने इस साल फरवरी में मंगल की कक्षा में प्रवेश किया था। अमेरिका के बाद मंगल पर रोवर उतारने वाला चीन दुनिया का दूसरा देश होगा। नंबर 3, 31 मई तक केरल पहुंचेगा मानसून। भारतीय मौसम विभाग ने कहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून के केरल में इस महीने की 31 तारीख को पहुंचने की संभावना है। मौसम विभाग ने कहा कि इसमें 4 दिन का अंतर हो सकता है। केरल में मानसून के दस्तक देने की सामान्य तिथि 1 जून है। सबसे पहले मानसून भारतीय क्षेत्र में दक्षिणी अंडमान सागर पर दस्तक देता है। इसके बाद यह बंगाल की खाड़ी को पार कर उत्तर पश्चिमी दिशा में बढ़ता है। अंडमान सागर पर मानसून 22 मई को पहुंचेगा। नंबर 4, क्या है मानसून और इसका महत्व? मानसून शब्द से अभिप्राय है वे हवाएं जिनकी दिशा ऋतु के अनुसार बदल जाती हैं। हिंद महासागर एवं अरब सागर की ओर से भारत के दक्षिण पश्चिम तट पर आने वाली हवाएं जो भारतीय उपमहाद्वीप में भारी वर्षा कराती हैं, उन्हें मानसून कहते हैं। भारत में मानसून हिंद महासागर व अरब सागर की ओर से हिमालय की ओर आने वाली हवाओं पर निर्भर करता है। जब ये हवाएं भारत के दक्षिण पश्चिम तट पर पश्चिमी घाट से टकराती हैं तो भारत तथा आसपास के देशों में भारी वर्षा होती है। मानसून हवाओं के दो प्रकार होते हैं, गर्मी का मानसून जो अप्रैल से सितंबर तक चलता है और जाड़े का मानसून जो अक्टूबर से मार्च तक चलता है। भारत में वर्षा कराने वाला मानसून दो शाखाओं में बटा होता है, अरब सागर का मानसून और बंगाल की खाड़ी का मानसून। भारत आज भी एक कृषि प्रधान देश है। यहाँ की अर्थव्यवस्था अधिकांश कृषि पर ही निर्भर करती है। मानसून भारतीय कृषि और अर्थव्यवस्था के लिए बेहद अहम है। मानसून से होने वाली वर्षा भारतीय अर्थव्यवस्था का आधार मानी जाती है। नंबर 5, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में न्यूजीलैंड से भिड़ेगा भारत। 18 जून से होने वाले पहले आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में भारत के सामने न्यूजीलैंड की चुनौती होगी। यह मैच 18 जून से 22 जून के बीच साउथहैम्पटन के the edges bowl stadium में खेला जाएगा। न्यूजीलैंड के लिए यह ग्राउंड बिल्कुल ही नया है। उसने अब तक इस मैदान पर एक भी टेस्ट नहीं खेला है। वहीं भारत ने अब तक यहां 2 टेस्ट खेले हैं और दोनों ही मैच में टीम को हार मिली है। भारतीय टीम फिलहाल आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट रैंकिंग में नंबर 1 पे है, वहीं न्यूजीलैंड की टीम दूसरे नंबर पर है। दोस्तों, अब समय आ गया है आज के सवाल का। आज का सवाल है कि हाल ही में किस राज्य ने बंदरों की जनगणना की है? आपके ऑप्शंस हैं दिल्ली, यूपी, पंजाब या हरियाणा। आप अपने जवाब हमें नीचे दिए कमेंट सेक्शन में बताएं, हम इस पर कल की वीडियो में चर्चा करेंगे। दोस्तों, कल की वीडियो में हमने आपसे पूछा था कि भारत का कौन सा राज्य डिजिटल बाढ़ रिपोर्टिंग प्रणाली का इस्तेमाल करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। दोस्तों, इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, असम। आप में से उनको बताएं जिन्हें सही जवाब मिले। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अंत में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों, आज की वीडियो का PDF आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद।
upsc की प्रीलिम्स परीक्षा में गारंटीड सक्सेस के लिए भारत का प्रसिद्ध पब्लिशर prabhat prakashan आपके लिए लाया है upsc 26 वर्षों के topic wise solved papers. IAS doctor Manish Ranjan की इस बुक में है एक्सप्लेन्ड आंसर्स और ट्रेंड एनालिसिस। इसके साथ ही जरूर पढ़ें upsc CSAT, जिसमें है पेपर 2 के 2011 से 2020 के सॉल्व्ड पेपर्स। ये दोनों बुक्स इंग्लिश में भी अवेलेबल हैं। आज ही ऑर्डर करें ऑनलाइन अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से और क्रैक करें upsc exam.